क्यों शत्रुघ्न सिन्हा को सच में पीटने लगे थे अमिताभ बच्चन? अमिताभ बच्चन और शत्रुघ्न सिन्हा ने एक साथ कई हिट फ़िल्मों में काम किया है और इनके बीच अच्छी बॉन्डिंग रही। लेकिन कुछ ऐसा हुआ सत्तर के दशक में कि इनकी दोस्ती में दरार पड़ गई और ये कोल्ड वॉर इतना बढ़ गया कि फ़िल्म काला पत्थर की शूटिंग के दौरान अमिताभ बच्चन ने शत्रुघ्न सिन्हा की पिटाई कर दी। शत्रुघ्न सिन्हा ने अपनी बायोग्राफी एनीथिंग बट खामोश में एक बड़े राज से पर्दा उठाया है। शत्रुघ्न ने खुलासा किया है कि फ़िल्म काला पत्थर की शूटिंग के दौरान एक फाइट सीन में अमिताभ बच्चन ने मेरी बुरी तरह से पिटाई कर दी थी। वह मुझे मारते जा रहे थे और वहाँ मौजूद लोगों को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वह मुझे तब तक मारते रहे जब तक शशि कपूर ने बीच में आकर हमें अलग अलग नहीं किया। हालाँकि ये फ़िल्म का सीक्वेंस था, पर मुझे सीन के बारे में कुछ पता नहीं था। अपनी बायोग्राफी में शत्रुघ्न ने यह भी बताया कि फ़िल्म काला पत्थर के सेट पर अमिताभ के बगल वाली कुर्सी कभी भी मुझे ऑफ़र नहीं की गई। ये मुझे अजीब लगता था। शत्रुघ्न ने बायोग्राफी में ही बताया कि दिक्कत ये थी कि मेरी एक्टिंग की तारीफ़ की जा रही थी। अमिताभ देख सकते थे कि मुझे कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है। अमिताभ इससे परेशान होते थे और वो नहीं चाहते थे कि मैं उनकी फ़िल्म का हिस्सा बनूं। इसी वजह से मैंने कई फ़िल्में छोड़ दी और साइनिंग अमाउंट भी लौटा दिया।